नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी करी गई Gender Gap Index report के बारे में। इस report में भारत पिछले साल के मुकाबले 28 स्थान गिरकर 140 रैंक पर आ चुका है। पिछले साल भारत 112 रैंक पर था और इस साल 140 रैंक आई है भारत की आउट ऑफ 156 कंट्रीज। लेकिन ये इंडेक्स कैलकुलेट कैसे होता है और जेंडर गैप बढ़ने के पीछे क्या कारण है और कौन से देश की क्या स्थिति है रिलेटिवली, उसको हम जानेंगे इस लेक्चर में। अगर आप यूपीएससी 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म के माध्यम से आप भारत के बेस्ट एजुकेटर्स से लाइव पढ़ सकते हैं। यहाँ पर एक साल का Subscription अगर आप अभी परचेस करेंगे फर्स्ट अप्रैल को तो आपको इसमें चार महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। यहाँ पर एक मेगा Subscription ऑफर चल रहा है तो इसको एक्सटेंड किया गया है एक दिन के लिए। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आपका कोर्स वैलिड होगा। आप रिवीजन लेक्चर्स को अटेंड कर पाएंगे 2022 के प्रीलिम्स के पहले। मान लो प्रीलिम्स की डेट आगे चली जाती है, अगस्त सितंबर तक प्रीलिम्स होता है, तो जब तक प्रीलिम्स नहीं होता तब तक आपका Subscription वैलिड रहेगा। तो आपको एक साल के Subscription प्राइस में ऑलमोस्ट डेढ़ साल तक का Subscription मिल जाएगा और इसमें भी आपको 10% discount मिलेगा अगर आप कोड यूज करते हैं MAHIPAL, तो आपको ये वाली प्राइसेस पे नहीं करनी है, ये प्राइस आपको पे करनी होगी। तो प्लस कोर्स में आपको लाइव लेक्चर्स मिलेंगे, आइकॉनिक कोर्स में आपको पर्सनल मेंटोर भी मिलेंगे जो आपको डे टू डे गाइड करेंगे, एग्जाम से संबंधित जो भी आपके डाउट्स हैं उनको क्लियर किया जाएगा और आपको जीएस mains answer writing की प्रैक्टिस करवाई जाएगी। अगर आप ऑप्शनल की तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए भी प्लेटफॉर्म पर कोर्सेज अवेलेबल हैं। ऑप्शनल प्लस जीएस का अगर आप कंबाइंड पैक लेते हैं तो आपको यहाँ पर काफ़ी बेनिफिट रहेगा और इसमें भी 10% discount है, तो ये प्राइस पे मत कर देना। Use the code MAHIPAL and avail this offer. तो अगर आप यूपीएससी के एक सीरियस एस्पिरेंट हैं और आप सेल्फ स्टडी से पूरी तरह से नहीं पढ़ सकते हैं, you need a teacher, you need a guide, then the best option for you right now is Unacademy subscription. SSC, bank, railway, state, PCS exams के लिए भी यहाँ पर कोर्सेज अवेलेबल हैं एंड अगेन इन सभी कोर्सेज में आपको ये प्राइसेस पे नहीं करनी होंगी। Use the code and get this price. Unacademy app पर मेरा यूजर आईडी है MAHIPAL सर, तो यहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरी जितनी भी स्पेशल क्लासेस हैं या जो मेरा ऑनगोइंग प्लस कोर्स है उसको भी आप देख सकते हैं अगर आप इस आईडी को फॉलो करेंगे, और अन्य प्लेटफॉर्म्स पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं। 31 मार्च को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अपने जेंडर गैप report को जारी किया, 2021 की report, और इसमें जो विश्व में देशों की रैंकिंग होती है उसमें भारत का स्थान था 140 आउट ऑफ 156 कंट्रीज। तो 156 में 140 काफी खराब रैंक है हमारी। अगर आपको याद हो तो कुछ ही हफ्ते पहले एक और इंटरनेशनल report आई थी, रैंकिंग्स आई थी, जिसमें भारत का स्थान 139 था आउट ऑफ 149। मैंने उस पर एक लेक्चर भी बनाया था। क्या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि वो कौन सी report थी या कौन सी रैंकिंग्स थी, उसका नाम मुझे बता दो। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम वही संस्थान है जो हर साल एक बहुत फेमस सम्मेलन आयोजित करता है davos नाम के शहर में, तो उसको davos कॉन्फ्रेंस भी कहा जाता है। स्विट्जरलैंड में शहर है davos. जनवरी या फरवरी के शुरुआती हफ्तों में ये कॉन्फ्रेंस होती है हर साल और यहाँ पर दुनिया के कई राष्ट्राध्यक्ष, बड़े-बड़े इंडस्ट्री लीडर्स आकर शामिल होते हैं। तो काफ़ी फेमस है, न्यूज़ में बहुत रहती है davos कॉन्फ्रेंस। लेकिन वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर davos में स्थित नहीं है। इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनीवा सिटी में, जो स्विट्जरलैंड में जेनीवा शहर है। और जेनीवा में भी एक पर्टिकुलर एरिया है जिसका नाम है कॉलोनी। तो कॉलोनी जो है वो एक सबर्ब है जेनीवा का, लेकिन कभी-कभी आजकल कंफ्यूज करने के लिए मैंने देखा है कि कॉलोनी नाम दे देते हैं ऑप्शंस में ताकि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं कि ये क्या है। तो जेनीवा नाम याद रख लेना और कॉलोनी दोनों ही याद रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर यहाँ पर स्थित है। अब इस ग्लोबल जेंडर गैप report में भारत की रैंकिंग आई है 140, जो कि दक्षिण एशिया में भी हमें तीसरा सबसे खराब स्थान दे देती है। और सबसे चिंताजनक बात यह है कि हम पिछले साल के मुकाबले 28 स्थान नीचे आए हैं। लास्ट ईयर हम 112 पे थे, इस बार हम 140 पर आए हैं। ये report पिछले 15 साल से तैयार करी जा रही है, 2006 में चालू हुई थी, ये इसका फिफ्टींथ ईयर है और 156 कंट्रीज को ये इनका आकलन कर रहे हैं। अब ये आकलन किस बेसिस पर किया जाता है ये आपको समझना जरूरी है, इसको याद रखिएगा। तो चार पैरामीटर्स हैं जिनमें इंडिविजुअल रैंकिंग दी जाती है। तो इन चारों कैटेगरी में मार्क्स दिए जाते हैं या रैंकिंग दी जाती है और उसके बेसिस पर ये गैप तय किया जाता है। तो इसमें एक तो ये पैरामीटर याद रखिएगा कि जेंडर गैप इस तरह से बताया जाता है, जैसे भारत का जेंडर गैप जो है वो 68 पॉइंट समथिंग परसेंट से बढ़कर 62 हो गया है। अब ये बढ़ना मतलब आपको लग रहा होगा कि ये कम हो गया है, लेकिन ये कम नहीं हुआ है। मतलब अगर ये 100 हो जाए ना तो स्कोर परफेक्ट है, अगर 100 हो गया तो इसका मतलब है कि महिलाएं पुरुषों के बिल्कुल बराबर है उस देश में या उस समाज में हर स्थिति में। लेकिन अगर ये गैप मान लो 90% पर है तो इसका मतलब है कि बस 10% उसको पाटना बाकी है, 10% पूरा करना बाकी है, तो 90% वाला काफी अच्छा होगा। 68 पे हमने तरक्की करी थी, लेकिन अब पिछले एक साल में हम थोड़े से पीछे चले गए हैं, तो 68 से 62% पे पहुंच गया। तो भारत का ये इस वक्त भारत की स्थिति है। इस report को तैयार करते समय हर देश को चार अलग-अलग विषयों पर आंका जाता है और ये चार एरियाज क्या हैं। पहला, इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन, यानी महिलाओं का अर्थव्यवस्था में कितना योगदान है। दूसरा, एजुकेशनल अटेनमेंट, यानी कि शिक्षा का स्तर कितना है। तीसरा, हेल्थ एंड सर्वाइवल, स्वास्थ्य के ऊपर क्या पैरामीटर्स चल रहे हैं। पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, राजनीति में महिलाओं का कितना योगदान है या फिर कितना स्थान है, जैसे कि किसी पर्टिकुलर देश में कितनी प्रतिशत महिलाएं सांसद में हैं, वहां की पार्लियामेंट में हैं, कितनी प्रतिशत महिलाएं मंत्रिमंडल में हैं, ये सब यहां पर देखा जाता है। तो ये चार पैरामीटर्स हैं, चारों इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप रैंक के अलावा इस वीडियो में और कुछ याद नहीं रख सकते तो कम से कम ये चारों को याद रख लीजिएगा। तो ये चारों बताते हैं कि जेंडर गैप कितना है एक सोसाइटी में या फिर एक देश में। अब 2021 की जो report है इसमें टॉपर्स कौन है ये भी जान लो। तो यहाँ पर भी टॉपर इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में यूपीएससी में भी टॉपर इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, फेमस हो जाते हैं, तो आपको भी फेमस होना है, यही लक्ष्य लेकर चलो कि टॉप करना है। तो सबसे पहले रैंक 1 पर है आइसलैंड, जो पिछले 12 सालों से लगातार मोस्ट जेंडर इक्वल कंट्री का दर्जा हासिल किए हुए है 12 सालों से। सेकंड नंबर पर है फिनलैंड, तीसरे पर नॉर्वे, चौथे पर न्यूजीलैंड, पांचवें पर स्वीडन। तो आप देख रहे हो कि नॉर्डिक या स्कैंडिनेवियन कंट्रीज ने पूरा टॉप पर बाजी मारी हुई है और बस एक न्यूजीलैंड बीच में बैठा है। अब मुझे याद है मैंने एक बार स्कैंडिनेविया और नॉर्डिक कंट्रीज के बीच में गैप के बारे में आप लोगों से बोला था और उस पर वीडियो बनाना बाकी है, मुझे याद है, बना दूंगा, चिंता मत करो। तो ये रैंकिंग्स हैं। अब रैंकिंग में आपको स्कोर वोर याद रखने की जरूरत नहीं है, बस स्कोर ऐसे समझ लो कि देखो मैक्सिमम स्कोर हो सकता है वन, मिनिमम होगा जीरो। तो पॉइंट एट नाइन टू का मतलब है कि परसेंटेज के हिसाब से आप देखो तो 89.2% वहां पर एकता है। तो अगर पुरुष हंड्रेड परसेंट मान लेते हो कि पुरुषों के बराबर जब महिलाएं होंगी उस देश में तो हंड्रेड हो जाना चाहिए स्कोर, हंड्रेड परसेंट हो जाना चाहिए तो वन हो जाएगा। तो अभी आइसलैंड में 89.2% है, तो ऐसा नहीं है कि आइसलैंड में भी हंड्रेड परसेंट है, वहां पर भी रैंक वन है तो भी 89% वहां पर जेंडर गैप है, ग्यारह परसेंट का जेंडर गैप है। फिनलैंड में, नॉर्वे, न्यूजीलैंड, स्वीडन ये टॉप फाइव देश हैं। आप एक चीज पर नोटिस करो कि अफ्रीका के दो देश नामीबिया और रवांडा ये टॉप टेन में शामिल हैं और एशिया से कोई भी देश यहां पर शामिल नहीं है। तो ये थोड़ी सी देखने लायक बात है कि अफ्रीका के दो देश शामिल हैं लेकिन एशिया का एक भी कंट्री टॉप टेन में स्थान नहीं पा सका है और ना ही यूएसए, यूके, फ्रांस इन देशों का भी कोई भी स्थान नहीं है टॉप टेन देशों में। जो वर्स्ट परफॉर्मर्स हैं पीछे से देख लो इन फेमस लिस्ट, तो इसमें अफगानिस्तान नंबर वन पर है पीछे से, उसके बाद यमन, इराक, पाकिस्तान जैसे देश हैं। इस report में हमें यह मालूम चला है कि COVID19 के कारण महिलाएं कितनी पिछड़ गई हैं। हालांकि ये बात थोड़ी ऑब्वियस थी, कई बार न्यूज़ रिपोर्ट्स में इसको मेंशन भी किया गया था, लेकिन यहां पर उसे क्वांटिफाई किया गया है। तो क्वांटिफाई किस प्रकार से किया गया है आप समझिए। 2020 की जो report थी, यानी पिछले साल की report है जो मोस्टली 2019 के पैरामीटर्स पर बेस्ड होती है, तो उसमें यह कहा गया था कि अभी जो तरक्की का स्तर चल रहा था, यानी कि आज से डेढ़ साल पहले जो स्तर था, अगर उसी रेट पर ग्रोथ होती रही तो 100 साल में महिलाओं और पुरुषों के बीच का गैप पूरा समाप्त हो जाएगा। 99.5 इयर्स लगेंगे जब दुनिया भर में जेंडर गैप जो है वो वन पर आ जाएगा, यानी कोई गैप नहीं होगा। लेकिन इस साल ये वाला गैप बढ़कर 135 साल पे पहुंच गया, यानी कि महिलाएं एक साल में COVID19 के कारण 36 साल पिछड़ चुकी हैं, 36 इयर्स पीछे जा चुकी हैं। अब जेंडर पैरिटी आने में 136 साल का समय लगने वाला है। केवल एक साल में इतना बड़ा गैप हो गया है, which is the largest gap in one year. पिछले 15 सालों में जब से ये report छप रही है इतना गैप कभी भी नहीं देखा गया है। report के अनुसार अगर आप चारों पैरामीटर्स को देखें तो सबसे बड़ा गैप क्लोज हुआ है महिला और पुरुषों के बीच में स्वास्थ्य के मामले में। हेल्थ एंड सर्वाइवल वाला जो गैप है वो काफी क्लोज हो चुका है, 96% समान है, यानी कि पुरुषों और महिलाओं के बीच में केवल 4% का गैप है स्वास्थ्य के मामले में। एजुकेशन के मामले में भी दुनिया ने अच्छी तरक्की करी है, 95% यहां पर पहुंच चुका है, तो मतलब केवल 5% का गैप बचा है। लेकिन सबसे कमजोर स्थिति है पॉलिटिकली, तो राजनीति में महिलाओं की जो कमी है वो इस इंडेक्स में देखी जा रही है। पूरी दुनिया में कमी है, ऐसा नहीं कि केवल भारत में है, पूरी दुनिया के अंदर यहां पर रैंकिंग खराब है। और उसके बाद इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन में भी 58% है, तो यहां पर तो ये गैप 78% का हो गया और यहां पर कितना हुआ 42% का, which is a huge gap. पूरी दुनिया की राजनीति की अगर हम बात करें, आंकड़ों की बात करें, तो दुनिया में जितनी भी पार्लियामेंट्री सीट्स हैं जैसे कि भारत में लोकसभा में सदस्यता या राज्यसभा में सदस्यता हो गई, अगर उस तरह से आप पार्लियामेंट की सीट को गिने तो पूरी दुनिया में 26% सीट पर इस वक्त महिलाएं हैं, लेकिन मंत्री पद पर केवल 22.6% महिलाएं, 22.6%। तो पॉलिटिकल गैप को पूरा करने में 145 साल का समय लग जाएगा, लेकिन ये जो इकोनॉमिक गैप है इसको पूरा करने में तो और ज्यादा समय लगेगा, 268 साल अभी और लग जाएंगे, 2288 एडी में जाकर इकोनॉमिक जेंडर गैप पूरा होगा। क्योंकि देखो पॉलिटिकल गैप जो है ना उस काफी जल्दी हो सकता है, लेकिन इकोनॉमिक में टाइम लगता है, बहुत मुश्किल है क्योंकि यहाँ पर स्लो ग्रोथ होती है। COVID19 पैंडेमिक के कारण महिलाओं की आर्थिक स्थिति पर बहुत बड़ा असर आया है, क्योंकि जो लॉकडाउन में इंस्टीट्यूशंस या फिर जो सेक्टर्स बंद रहे थे, जो ज्यादा बड़े स्तर पर ठप पड़े थे, जैसे रिटेल, हॉस्पिटैलिटी, इनमें महिलाओं को रोजगार बड़ी संख्या में मिलता है। फॉर एग्जाम्पल आप कभी देखिए किसी बड़े मॉल में जाएं आप तो बिग बाजार या फिर कोई भी बड़े शोरूम में जाएंगे तो आप देखेंगे कि महिलाओं को काफी बड़ी संख्या में वहां पर रोजगार मिलता है और these kind of sectors are large employers of women. अब ये सब कुछ लॉकडाउन के दौरान कई महीनों तक बंद रहा था और जब अब खुल भी रहा है तो उतना स्टाफ लोग हायर नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे में पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की नौकरी ज्यादा गई है ड्यूरिंग द लॉकडाउन। फिर स्कूल्स बंद होने के कारण महिलाओं पर डबल जिम्मेदारी आ गई। तो पहले जहां बच्चे स्कूल जाते थे 6-7 घंटे तो महिलाएं जॉब पर जा सकती थी, अब क्या है कि महिला को जॉब करने की भी उनसे उम्मीद करी जा रही है और साथ साथ में बच्चों को भी, अ, संभालना है। तो वो जो पुराना सोशल बिहेवियर है कि घर में महिला ही सब कुछ संभालेगी, वो फिर से बिहेवियर आता जा रहा है, रिट्रेंचमेंट आ रहा है, यानी कि वो बिहेवियर थोड़ा सा बढ़ा हुआ देखा। लॉकडाउन के बाद कई बिजनेसेस अब ऑटोमेशन की ओर ध्यान दे रहे हैं, तो ऐसे में अगेन नौकरियां ज्यादा जा रही है और जिन सेक्टर्स में ये ऑटोमेशन ज्यादा हो रहा है वहां पर भी यही देखा गया कि low and middle income women, ऐसे महिलाएं जो, अ, मध्यम वर्ग या निम्न मध्यम वर्ग से बिलोंग करती हैं, निम्न आय वर्ग को बिलोंग करती हैं, उनकी नौकरियां ज्यादा जाएंगी, डिसप्रोपोर्शनेटली रिप्रेजेंटेड हैं ऐसी नौकरियों में जहां पर ऑटोमेशन बढ़ रहा है। अब बात करते हैं भारत की स्थिति के बारे में, तो ये report बताती है कि भारत में जेंडर गैप 62.5% क्लोज हो चुका है। इसका मतलब अभी लगभग 38% गैप है पुरुष और महिलाओं के बीच में, 38% का गैप है, 62.5% क्लोज हो चुका है। अब पॉइंट पॉइंट आप लोग जोड़ लेना, मेरी मैथ्स इतनी कमजोर है तो मैं एग्जैक्ट नहीं बोलूंगा। राजनीतिक सशक्तिकरण वाले क्राइटेरिया में भारत ने काफी पॉइंट लूज किए हैं। उसके पीछे मुख्य कारण यह है कि 2019 में भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल में 23% महिला मंत्री थी और अब केवल 9% महिलाएं हैं मंत्रिमंडल में। अब यहां पर मैं आप लोगों से एक बात पूछना चाहता हूं, आपका इस बारे में क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट में बताइएगा। देखो, अब इस पूरे इंडेक्स में भारत की रैंकिंग इतनी नीचे आ गई, उसके पीछे एक रीजन ये भी है कि मंत्रिमंडल में महिलाओं की संख्या कम हो गई। लेकिन आप समझ रहे हो कि ये कितना सरफेस लेवल चेंज है, मतलब कल मंत्रिमंडल में फेरबदल करके फिर से महिलाओं की संख्या बढ़ाई जा सकती है। आपको पता ही है भारत में मंत्रिमंडल फेरबदल होना कोई बड़ी बात नहीं है, हर 6 महीने में हो जाते हैं, तो मंत्री तो कभी भी बदलते रहते हैं।
लेकिन उससे भारत के जमीनी स्तर पर जो महिलाएं हैं, मतलब जो करोड़ों महिलाएं, लगभग पैंसठ करोड़ महिलाएं हमारे देश में हैं, उनके जीवन पर क्या असर पड़ेगा? मान लो कल को मोदी जी ये कहते हैं कि मेरे मंत्रिमंडल में 50% रिजर्वेशन मैं महिलाओं को दे रहा हूं, मतलब रिजर्वेशन नहीं दे रहा, 50% मतलब महिलाएं मंत्री बनेंगी। मान लो सरकार ये कह भी देती है, मोदी जी कल ये कर देते हैं, तो उससे जमीनी स्तर पर महिलाओं के मतलब इकोनॉमिक स्टेटस पर या सोशो इकोनॉमिक स्टेटस पर क्या फर्क पड़ेगा? क्या दूसरे इंडाइसेस में हमारी रैंक ऊपर चली जाएगी? ये वाला आर्ग्यूमेंट है ना, महिला रिजर्वेशन जब पार्लियामेंट में बात करी जाती है कि 33% रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए महिलाओं को, तब भी ये डिबेट में ये वाला पॉइंट उठाया जाता है। तो आप लोगों का इसके बारे में क्या कहना है? क्योंकि जो इस 33% रिजर्वेशन के खिलाफ हैं वो लोग ये कहते हैं कि ऑलरेडी जो राजनीति में महिलाएं हैं वो या तो पॉलिटिकल फैमिलीज को बिलोंग करती हैं ज़्यादातर, सबकी बात नहीं कर रहा मैं, तो ऐसे में अगर ज़्यादा रिजर्वेशन दे भी दिया जाए या फिर मंत्रिमंडल में पद दे भी दिए जाएं तो उससे ज़मीनी स्तर पर क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या ज़्यादा असर आएगा? आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। लेकिन भाषा की मर्यादा को हमेशा बनाए रखें और महिलाओं के खिलाफ अगर किसी ने कोई भी अभद्र टिप्पणी करी तो मैं अभी चेतावनी दे रहा हूं कि मैं उसको तुरंत ब्लॉक कर दूंगा। आज के बाद वो कभी भी इस चैनल पर कमेंट नहीं कर पाएगा। आगे बढ़ते हैं। अर्थव्यवस्था में योगदान वाला जो सब इंडेक्स है उसमें भी महिलाओं की स्थिति थोड़ी सी कमजोर हुई। महिलाओं का लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन भी भारत में गिरा है, तो पहले 24.8% यानी कि भारत के टोटल लेबर फोर्स में लगभग एक चौथाई पहले महिलाएं थी, अब वो परसेंटेज गिरकर 22.3 पर आ चुका है। तो ये शेयर भी धीरे धीरे कम हुआ है। फिर प्रोफेशनल और टेक्निकल रोल्स में भी ये परसेंटेज गिरा है, 29.2% पे आ गया है। अगर कॉर्पोरेट में सीनियर या मैनेजीरियल पोजीशंस में बात करें तो केवल 15% महिलाएं उच्च पदों पर काम कर रही हैं, जिनमें भी टॉप मैनेजर्स अगर आप देख लो, सीईओ, सीटीओ जैसे पद जो होते हैं वहां पर केवल 9% महिलाएं हैं। उसके बाद अगर इनकम की बात करें तो महिलाएं भारत में पुरुषों का केवल 1/5 पैसा कमा रही हैं, 20% इनकम है महिलाओं की पुरुषों के मुकाबले। और इस आंकड़े में तो हम बॉटम 10 में आ जाते हैं, लास्ट 10 रैंकिंग में हम आ जाते हैं। भारत का जेंडर गैप पिछले साल के मुकाबले 66.8 से बढ़कर 62.5% हो चुका है। आई थिंक मैंने लेक्चर की स्टार्टिंग में ये आंकड़ा 68% बोल दिया था, तो I am sorry for that, please correct कर लेना। 68 आपने लिख लिया हो तो, तो लिखा हुआ नहीं था, मैंने बोला ही था वर्बली वैसे, तो 66.8 है ये, मुझे 68 याद रह गया था, I am sorry for the mistake. तो 62.5 हो चुका है, तो बेसिकली हम थोड़े से पीछे आ चुके हैं। स्वास्थ्य क्षेत्र की बात करें तो भारत में जेंडर गैप 93.7% पर पहुंच चुका है। आपको देखकर लगेगा बहुत अच्छा है, लेकिन याद रखना पूरी दुनिया 96% पर बैठी है और हम 93.7 पर होते हुए भी दुनिया के 5 सबसे खराब देशों में आते हैं इसमें। और इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न ये है कि जो हमारा सेक्स रेशियो एट बर्थ है वो काफ़ी ख़राब है, और वो क्यों ख़राब है वो आप सब जानते हैं, इस लेक्चर में मैं डिटेल में उस पर नहीं जाऊँगा। फिर भारत में हर 4 में से एक महिला यानी 25% महिलाओं ने इंटीमेट वायलेंस को फेस किया है। इंटीमेट वायलेंस का मतलब यह है कि या तो वो सेक्सुअल वायलेंस था या फिर अपने घर में अपने पार्टनर, अपने पति के द्वारा या बॉयफ्रेंड के द्वारा वायलेंस फेस किया गया है। तो that is called intimate violence, यानी कि जो आपके नज़दीकी लोग, आपके घर परिवार के लोग आप पर हिंसा करते हैं, that is basically intimate violence.
भारत का सबसे अच्छा प्रदर्शन रहा शिक्षा के क्षेत्र में, तो एजुकेशनल अटेनमेंट सब इंडेक्स जो है वहां पर हम 96.2% परसेंटेज पर हैं और हम ग्लोबल एवरेज से अच्छा पोजीशन पर हैं। इसका मतलब कि भारत में बालिका शिक्षा पर बढ़िया ध्यान दिया जा रहा है। प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी हर प्रकार के एजुकेशन में पैरिटी लगभग आ चुकी है। लेकिन इतना अच्छा परफॉर्मेंस होने के बावजूद अगर आप साक्षरता दर देखेंगे तो लगभग एक तिहाई महिलाएं अनपढ़ हैं, लेकिन पुरुषों के मामले में ये आंकड़ा 17.6% है, ऑलमोस्ट डबल के आसपास है, यानी कि पुरुषों के मुकाबले डबल महिलाएं देश में इस वक्त अक्षर ज्ञान नहीं है उन्हें। तो ये हम अभी यहाँ पर भी लैग कर रहे हैं। अगर हम अपने पड़ोसियों की रैंकिंग देखें तो बांग्लादेश सबसे बेहतरीन प्रदर्शन कर रहा है इस वक्त, 65 रैंक है बांग्लादेश की। उसके बाद आता है चाइना 107 पर, आई एम सॉरी नेपाल है 106 पर, फिर आता है चाइना 107 पर, श्रीलंका 116, भूटान 130, पाकिस्तान 153 और अफगानिस्तान इज लास्ट एट 156। तो ये काफ़ी आश्चर्यजनक बात है कि बांग्लादेश अच्छा कर रहा है। वैसे आश्चर्यजनक नहीं है क्योंकि बांग्लादेश में सोशल रिफॉर्म्स की गति थोड़ी तेज़ है पिछले 20 सालों से, तो बांग्लादेश कई पैरामीटर्स में हमसे बेहतर परफॉर्म कर रहा है। ओवरऑल अगर पूरे विश्व में हम देखें तो रीजन्स को अगर डिवाइड कर दो तो उसमें मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका का जो रीजन है वो पूरी दुनिया में सबसे खराब परफॉर्म कर रहा है इस report के अनुसार। सेकंड नंबर पर आता है हमारा दक्षिण एशिया, और दक्षिण एशिया में भी हम काफी बुरी स्थिति में, हम पीछे से तीसरे नंबर पर आते हैं। लेकिन हैरानी भरा यह था कि एशिया की जो सो कॉल्ड डेवलप्ड कंट्रीज हैं जैसे जापान, साउथ कोरिया, ये भी इन रैंकिंग्स में काफी पिछड़े हुए हैं। इनमें भी जेंडर गैप काफी है, स्पेशली इकोनॉमी के टर्म्स में आप देखो, क्योंकि ये इतने डेवलप्ड कंट्री हैं फिर भी यहाँ पर महिला और पुरुषों की जो इनकम है उसमें बहुत बड़ा गैप देखा गया है। तो साउथ कोरिया और जापान एशिया की जो सो कॉल्ड डेवलप्ड कंट्रीज हैं, मतलब सो कॉल्ड क्या डेवलप्ड तो हैं ही, हमारे मुकाबले तो डेवलप्ड ही हैं, तो साउथ कोरिया और जापान में जेंडर गैप बहुत ज़्यादा है इनकम में, इनकम वाले मामले में। कलम कोलंबिया और लग्जमबर्ग ये लोएस्ट रैंकिंग पर हैं क्योंकि यहाँ पर सबसे कम गैप है, केवल 4% यहाँ पर इनमें गैप है, और कोरिया और जापान में 32 और 23% का गैप है। तो इस इनकम वाले क्राइटेरिया के कारण इन देशों की ओवरऑल रैंकिंग काफी नीचे है। आप जानकर हैरान हो जाओगे कि जापान 120 रैंक पर है, जबकि आप सोचते होगे कि जापान तो बहुत एडवांस सोसाइटी है, लेकिन इस एक पैरामीटर के कारण जापान जापान और साउथ कोरिया काफी नीचे आ जाते हैं। यूके 23 नंबर पर है और यूएसए 30 नंबर पर है। आप खुद नोटिस करना कि साउथ कोरिया और जापान कई बार लैंगिक असमानता की खबरों के कारण चर्चा में रहते हैं। हालांकि इस तरह की न्यूज़ ज़्यादा कवर नहीं होती है हमारे देश में, लेकिन अगर आप देखोगे तो आप पाओगे कि साउथ कोरिया में इस तरह के बहुत सुसाइड्स होते हैं, जापान में महिलाओं पर बहुत प्रेशर है ऑफिसेस में। तो इस तरह का एक मूवमेंट चला था दो साल पहले जहां पर महिलाओं ने कहा कि हम हील्स पहनकर ऑफिस नहीं आएंगे। तो ये इस तरह का ड्रेस कोड हमारे लिए ही क्यों है, पुरुषों के लिए क्यों नहीं है? पुरुषों को तो कोई नहीं कहता कि आप हील्स पहनकर आओ। अब इस पूरे लेक्चर में अगर आप कुछ भी याद ना रखो तो कम से कम भारत की रैंकिंग याद रख लेना, कितना परसेंटेज गैप है, 68, 66.8, ठीक है 68 नहीं है, 66.8 था और अब 62.5 हो चुका है, ये याद रख लेना। वो कैलकुलेशन कैसे होती है, चार पैरामीटर्स, उनके नाम याद रख लीजिएगा। Pathfinder Test Series हमने स्टार्ट करी है, सभी एस्पिरेंट्स के लिए फ्री है। इसके लिए आपको केवल एक UNLOCK CODE यूज करना है, MAHIPAL कोड यूज कीजिए और टेस्ट सीरीज को आप डेली साढ़े बारह बजे दे सकते हैं। तीस क्वेश्चन तीस मिनट, चाहो तो पंद्रह मिनट में खत्म कर सकते हो। यहाँ पर कुछ प्राइजेस भी हैं टॉप टेन रैंकर्स के लिए, लेकिन सबसे बड़ा प्राइज होगा कि अगर आप प्रीलिम्स में अच्छे नंबर लेकर आते हैं। Unacademy Combat हर रविवार की तरह इस रविवार भी आएगा, 11 बजे आएगा। हिंदी में भी क्वेश्चंस अवेलेबल होते हैं। कई छात्र मुझे मैसेज करके बोलते हैं हिंदी में क्यों नहीं होते, हिंदी में है। आप ऐप में जाकर सेटिंग में लैंग्वेज चेंज कर देना, वहाँ पर इंग्लिश हिंदी के दो ऑप्शन होते हैं, आप हिंदी कर दीजिए, सवाल आपको हिंदी में दिखेंगे। यहाँ पर आपके पास बहुत अच्छा चांस है Unacademy की तरफ से स्कॉलरशिप जीतने का। अगर आप अच्छी रैंक लेकर आएंगे तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगी, जिसके माध्यम से आप Unacademy के बेस्ट कोर्सेज को फ्री में अवेल और अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताएं, थोड़ा सा चैनल को शेयर कर दें, अगर वीडियोस को शेयर कर दें तो अच्छा रहेगा। Thank you very much, have a great day.